सीकर जिले में लगातार तीसरे दिन बारिश के चलते हर्ष परवत पर लैंड स्लाइडिंग होने की घटना सामने आई है रास्ते में पहाड से बड़े बड़े पत्थर आकर सडक पर गिर गए कुछ जग सडक किनारे बनी दिवार भी तूट गई गनीमत रही कि इस दोरान कोई जन हानी नहीं हुई आसपास के लोगों ने इसकी सूशना प्रशाशन को दी सीकर तैसिलदार अमिलाल मीना समेत कुछ अधिकारी पुलिस टीम के साथ हश परवत पहुचे जहां आमजन के जाने के लिए रास्ते को बंद करवाया गया है फिल हाल सडक पर पड़े पत्रों का हटाने का काम जारी है सीकर तैसिलदार अमिलाल मीना ने बिताया कि हाल ही में हश परवत पर नई सडक का निर्मान किया गया था उन पत्रों को भी वहां से हटाया जाएगा